Welcome back my YouTube channel Paper Hacker. आज का हमारा सीजन है, इसमें हम बात करेंगे जितने भी हमारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बचे हुए हैं, ठीक है, Bsc पार्ट वन का, Bsc फर्स्ट का सेमेस्टर वन में अपने जितने भी और एमसीक्यूज आपके बचे हुए हैं, ठीक है, उनकी हम बात करेंगे। इससे पहले हमने फर्स्ट यूनिट से आपके थर्ड यूनिट तक सभी एमसीक्यूज करा दिए थे। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे फोर्थ से एट यूनिट तक, ठीक है। इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं लगभग हमारे अस्सी से नब्बे क्वेश्चन के आसपास होंगे। ये सभी हम इस वीडियो में डिस्कस डिस्कस करेंगे। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आपको सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे और आपकी स्टडी सुचारू रूप से जारी है। चलिए स्टार्ट करते हैं देर न करते हुए। और साथ ही साथ अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप पीडीएफ फॉर्म इसकी डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई अच्छे से कर सकते हैं। I hope कि अगर आप ये सभी क्वेश्चंस अच्छे से पढ़ लेते हो तो आपका कोई भी एमसीक्यू छूटेगा नहीं, ठीक है। एमसीक्यूज और वन लीनियर जैसे कि एक लाइन में आपसे पूछ लेता है, ठीक है, तो वो सभी आपके यहाँ से कंप्लीट हो जाएंगे। तो चलिए शुरू कर दीजिए सीजन, हम शुरू करते हैं, स्टार्ट करते हैं। कॉपी पेन उठा लीजिए, अगर आपको नोट करना है तो नोट कर लीजिए, वरना आप यहाँ से वीडियो को अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। फोर्थ यूनिट है हमारा, कह रहा है एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन नहीं है, ऐसा इनमें से कौन सा मॉलिक्यूल है जिसमें एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन नहीं है? तो एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन के लिए इलेक्ट्रॉन पेयर हमारे कितने होने चाहिए? चार। जब चार इलेक्ट्रॉन पेयर होंगे तभी क्या होगा, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होंगे। यहाँ पे देखो कितने, एक नाइट्रोजन पर लोन पेयर रहता है, तीन हाइड्रोजन बॉन्ड कितने हो गए एस पी थ्री, तो इसमें हो जाएगी एस पी थ्री। और इस पे ऑक्सीजन पे दो लोन पेयर रहते हैं और साथ ही कितने दो बॉन्ड हैं, तो यहाँ पर भी चार इलेक्ट्रॉन पेयर हो जाएंगे हमारे। इस पे देखो बेंजीन में, तो बेंजीन की अगर हम बात करें तो बेंजीन के प्रत्येक कार्बन परमाणु पे क्या लगा रहता है, एक हाइड्रोजन, एक बॉन्ड, एक हाइड्रोजन, एक बॉन्ड, एक हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन और यहाँ पर एक बॉन्ड। तो यहाँ पर देखो कितने बॉन्ड हो रहे हैं, एक दो तीन, तीन सिग्मा बॉन्ड हो रहे हैं, ठीक ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि जो बेंजीन मॉलिक्यूल हमारा, इसमें एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन नहीं है। यहाँ पर चार इलेक्ट्रॉन पेयर होंगे आपके, जो कि क्या दर्शाते हैं, एस पी थ्री दर्शाते हैं। लेकिन पूछ रहा है एस पी थ्री नहीं है तो किसमें नहीं होगी, आपकी बेंजीन मॉलिक्यूल में एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन यहाँ पर नहीं मिलेगी आपको देखने को। अच्छा, दूसरा हमारा कह रहा है कह रहा है C H two double bond C H two single bond C H double bond C H single bond C H triple bond C H में पाई बंद कितने हैं ये ज्ञात करना है। तो देखो अगर हम बात करें डबल बॉन्ड की, तो डबल बॉन्ड में आपका एक सिग्मा होता है और एक क्या होता है, पाई बॉन्ड। और अगर हम बात करें ट्रिपल बॉन्ड की, तो यहाँ पर आपको एक सिग्मा मिलेगा देखने को और आपको दो पाई बॉन्ड मिलेंगे देखने को, ठीक है। तो यहाँ देखो सिग्मा, यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका एक पाई बॉन्ड और यहाँ पर एक पाई बॉन्ड और यहाँ पर आपके कितने पाई बॉन्ड हो जाएंगे, दो पाई बॉन्ड। तो कुल मिला के कितने हो गए, चार। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन हो जाएगा चार, यानी कि इस मॉलिक्यूल में हमारे कितने पाई बॉन्ड है, चार पाई बॉन्ड है, ठीक है। एक डबल बॉन्ड में क्या होगा, एक सिग्मा एक पाई, ट्रिपल बॉन्ड में एक सिग्मा और दो पाई आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा कह रहा कह रहा मीथेन का आकार है, यानी कि सी एच फोर का साइज क्या है। तो सी एच फोर का साइज क्या होता है, कार्बन हाइड्रोजन और इस तरह से कुछ होता है, इसको हम क्या कहते हैं, टेट्राहेड्रल। क्या कहते हैं इसको, ये हमारा हो जाएगा टेट्राहेड्रल, ठीक है। कैसा होता है आपका, टेट्राहेड्रल, चतुष्फलकीय। अगला कह रहा है एल्केनों में कोण होता है, alkane single bond carbon single bond carbon, इस पे चार बॉन्ड लगे रहते हैं, तो इनका जो कोण होता है वो कितना होता है, one zero nine point two eight minute. कितना होता है, one zero nine point two eight, ठीक है। इसमें ये कार्बन कार्बन के बीच में, इसी को एल्केन कहते हैं, ठीक है, carbon single bond carbon. Next कह रहा है हमारा एम एम यानी कि मीजोमरिक इफेक्ट होता है। क्या होता है, mesomeric, meso M E R I C, mesomeric effect, यानी कि ये ऐसा इफेक्ट होता है जिसमें इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींचने की टेंडेंसी होती है, अपनी ओर इलेक्ट्रॉनों को खींचता है, ठीक है, वही कहलाता है हमारा मीजोमरिक इफेक्ट। तो कौन उत्पन्न करता है, <clears throat> इस पे तो लोन पेयर होगा, ये नहीं खींचेगा। सी एच थ्री ये पहले इलेक्ट्रॉन को डोनेट करने वाला होता है, ठीक है। अब ये बात करें हम एन ओ टू की, ठीक है, किसकी, एन ओ टू की, तो ये हमारा क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, किस, क्योंकि इस पे दो ऑक्सीजन ग्रुप लगे हैं जो कि नाइट्रोजन और ऑक्सीजन की, इन दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत है, ठीक है, सबसे ज्यादा ऑक्सीजन और नाइट्रोजन की, ऑक्सीजन उसके बाद ऑक्सीजन उसके बाद कम होती है नाइट्रोजन की, तो ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, ऑक्सीजन नाइट्रोजन से भी इलेक्ट्रॉन खींचेगा और नाइट्रोजन जिससे लगा होगा वो उससे इलेक्ट्रॉनों को खींचेगा, ठीक है। तो एम इफेक्ट कौन दिखाएगा यहाँ पर, एन ओ टू, क्या दिखाएगा, एन ओ टू। सिक्स है हमारा, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन इलेक्ट्रोफिलिक है। तो इलेक्ट्रोफिलिक क्या होते हैं, जो इलेक्ट्रॉनों के पास जाते हैं, कहाँ जाते हैं, जो इलेक्ट्रॉनों के पास जाते हैं वही हमारे क्या कहलाते हैं, इलेक्ट्रोफिलिक कहलाते हैं, ठीक है। तो हमारा क्या हो जाएगा, बी सी एल थ्री, यानी कि जिनमें इलेक्ट्रॉनों को कैप्चर करने की टेंडेंसी होती है वो क्या कहलाते हैं हमारे इलेक्ट्रोफाइल। यहाँ पर देखो पहले से इलेक्ट्रॉन है पहले वाले में, थर्ड वाले में देखो नाइट्रोजन पे नाइट्रोजन पे एक लोन पेयर रहता है, उसके पास इलेक्ट्रॉन है, इस पे देखो इस पे भी इलेक्ट्रॉन आपका एक लोन पेयर रहता है, ठीक है। और इसकी अगर हम बात करें बी सी एल थ्री की, तो इस पे कोई लोन पेयर नहीं है, ठीक है, तो ये इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेगा। शुष्क बर्फ, तो सभी जानते हैं कि शुष्क बर्फ क्या होता है हमारा, कार्बन डाइऑक्साइड, क्या होता है, C O two, carbon dioxide, तो इसका पहला ऑप्शन हो जाएगा। थर्ड कह रहा हमारा वुड्स अभिकर्मक क्या, तो ये देखिए, देखो जरा इसमें आपके हिसाब से वुड्स अभिकर्मक क्या हो जाएगा। वुड्स अभिकर्मक की अगर हम बात करें तो ये हमारे एल्किल हैलाइड और सोडियम के हैलाइड होते हैं। क्या होते हैं, एल्किल हैलाइड और सोडियम के हैलाइड होते हैं, ठीक है। तो उनको क्या कहते हैं, वुड्स अभिकर्मक, यानी कि वुड्स अभिक्रिया में इन इस प्रकार के अभिकर्मक हमारे प्रयोग किए जाते हैं। नेक्स्ट हमारा कह रहा है कह रहा है ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक है। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक अभिकर्मक ये क्या होता है, एक एल्किल एल्किल ग्रुप लगा होता है, दूसरा क्या होता है मैग्नीशियम के साथ में एक एल्का हेलोजन लगा होता है, तो हमारा क्या हो जाएगा, पहला हो जाएगा, ठीक है, एल्किल ग्रुप मैग्नीशियम और ये क्या हो गया, हो गया हेलोजन, तो ये क्या हो जाएगा हमारा ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक हो जाएगा। अच्छा, नेक्स्ट हमारा है टेंथ कह रहा है एथेन के संरूपण की संख्या होती है, मतलब एथेन को हम कितने प्रकार से व्यवस्थित कर सकते हैं। तो एथेन को हम केवल दो ही तरह से व्यवस्थित कर सकते हैं, ठीक है। एथेन का सूत्र क्या होता है, C H two C H two, ठीक है, C H three C H three, या आप कह सकते हो कि सी टू एच सिक्स, ये क्या होता है हमारा एथेन होता है, ठीक है। तो इसकी इसकी संरूपण संख्या कितनी होती है, दो। इसको हम दो तरह से लिख सकते हैं, ठीक। जैसे अगर हम बात करें, कह रहा है कन्फर्मेशन, क्या कन्फर्मेशन, तो कन्फर्मेशन क्या होता है, अभी देखो एक ये होता है और इसी के पीछे आपको एक और दूसरा लगा मिलेगा, ठीक है। मान लो ये इसके पीछे है, तो ये कार्बन पहला है, इसको पहला नंबर दे दो, इसको ये दूसरा कार्बन है। तो इसकी अगर हम बात करें तो इस पे कितने हाइड्रोजन लगे हैं, एक हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन और तीन। इसके जो अंदर कार्बन है उस पे भी इसी तरह से तीन हाइड्रोजन लगे होंगे, एक हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन और तीन हाइड्रोजन। एक और एक फॉर्म इसकी और हो सकती है जिसको हम यहाँ इसके पास में लिख सकते हैं। तो एथेन के कितने समावेशी हो सकते हैं, कितने कन्फर्मेशन हो सकते हैं, दो। नेक्स्ट कह रहा है कौन इलेक्ट्रोफिलिक नहीं है। अभी ये बताना है कि इलेक्ट्रोफिलिक इनमें से कौन सा आपका नहीं है, यानी कि इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कौन सा नहीं कर सकता। तो देखो ये इसके पास प्लस है, ये इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर लेगा, ये भी कर लेगा, अभी हमने देखा था इलेक्ट्रोफिलिक है, और ये भी इसके पास भी प्लस का है तो ये भी इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर लेगा। बात बची एन एच थ्री की, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉनों को क्या करता है, ये इलेक्ट्रोफिलिक नहीं है। नेक्स्ट हमारा आता है ट्वेल्व, कह रहा है कौन न्यूक्लियोफिलिक नहीं है। अब ऐसा कौन सा है जो न्यूक्लियोफिलिक, यानी कि न्यूक्लियस में क्या होता है प्लस का, तो इसकी तरफ कौन सा अट्रैक्ट नहीं होता है, इनमें से ऐसा कौन सा है जो न्यूक्लियोफिलिक की तरह अट्रैक्ट अट्रैक्ट नहीं होगा। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये सभी हो जाएंगे, क्योंकि इसके पास माइनस का एक इलेक्ट्रॉन अधिक है तो इसके पास चला जाएगा, इसके पास बी एफ थ्री यानी कि एफ कैसा है हमारा इलेक्ट्रोनेगेटिव, यहाँ चला जाएगा, और सी एल भी इसके इससे अट्रैक्ट हो जाएगा। लेकिन अगर हम बात करें R N H two amine की, तो ये कैसा होगा हमारा इलेक्ट्रोफिलिक नहीं होगा, यानी कि इलेक्ट्रॉन लविंग नहीं होगा, इलेक्ट्रॉन को लव करने वाला या इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचने वाला इलेक्ट्रोफिलिक कहलाता है। प्रोटॉन में प्रोटॉन में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो भाई प्रोटॉन में क्या होगा, इलेक्ट्रॉन एक भी नहीं होगा, ठीक है। प्रोटॉन कैसा होता है हमारा H plus, इसको कहते हैं प्रोटॉन, इसमें एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं होता, ठीक है। हाइड्रोजन को ही मुख्यतः क्या कहते हैं प्रोटॉन, जो कि अपना एक इलेक्ट्रॉन होता है उसके वो भी खोके बनता है प्रोटॉन, ठीक है। तो कोई इलेक्ट्रॉन उसमें नहीं होता है। नेक्स्ट कह रहा है कार्बन के एक पी कक्षक में अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, तो भी कार्बन के एक पी कक्षक में कार्बन का परमाणु क्रमांक कितना होता है छः, तो क्या होगा one S two, two S two और टू पी आपका यहाँ पर क्या आ जाएगा टू। तो हम कह सकते हैं कि कार्बन के उसमें कितने इलेक्ट्रॉन रहते हैं रह सकते हैं पी कक्षक में दो, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका दो, ठीक है, दो इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं। नेक्स्ट कह रहा है कार्बन की चतुष्फलकीय संरचना को किसने बताया था? तो कार्बन की चतुष्फलकी जो संरचना थी इसको किसने बताया था, कौन ऐसा वैज्ञानिक था? तो ये हमारे थे वॉन्टहॉफ एंड लेवेल। क्या थे? वॉन्टहॉफ एंड लेवेल। ये दो वैज्ञानिक थे जिन्होंने कहा था कि जो कार्बन की संरचना होती है वो कैसी होती है आपकी, चतुष्फलकी होती है, यानी कि टेट्राहेड्रल होती है, ठीक है, टेट्राहेड्रल, ये हो गई आपकी टेट्राहेड्रल। नेक्स्ट कह रहा है कह रहा है बंध दूरी किसे कहते हैं, यानी कि बॉन्ड लेंथ किसे कहते हैं। तो दो जो दो हमारे एटम्स होते हैं उनके नाभिक के बीच की दूरी को हम क्या कहते हैं, बॉन्ड लेंथ कहते हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, कह रहा है दो परमाणुओं के नाभिकों के केंद्र के बीच की दूरी क्या कहलाती है, बंध, ठीक है, बंध दूरी कहलाती है। ये हमारे मान लो दो परमाणु हैं, इनसे एक दूसरे के नाभिक की दूरी को ही हम क्या कहते हैं, बंध दूरी कहते हैं, ठीक है, या बॉन्ड लेंथ कहते हैं। नेक्स्ट हमारा है सेवन, कह रहा है carbon single bond carbon, carbon double bond carbon, carbon triple bond carbon में बंध दूरी बताइए। तो सबसे ज्यादा बॉन्ड लेंथ किसमें होती है आपकी, सिंगल बॉन्ड वाले में, उसके बाद आपकी होगी डबल बॉन्ड वाले में, ठीक है, उसके बाद आपकी होगी ट्रिपल बॉन्ड, यानी कि सबसे ज्यादा किसमें होगी स्ट्रॉन्ग, सिंगल, फिर डबल, फिर उसके बाद थर्ड थ्री। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड इसकी होती है one point five four angstrom, double bond की कितनी होती है one point three four angstrom, और ट्रिपल बॉन्ड की होती है आपकी one point two zero angstrom, ठीक है। तो ये हो गया आपका बॉन्ड लेंथ का रेशियो। अगला कह रहा है S P, S P two, S P three संकरण में बढ़ती हुई ऊर्जा का क्रम क्या होगा? तो S P, S P two, S P three संकरण में बढ़ती हुई ऊर्जा का क्रम क्या होगा? तो सबसे ज्यादा ऊर्जा किसकी होगी, जिसके पास ऐसा मतलब जिसके पास ऑर्बिटल कम होंगे ऊर्जा उसकी सबसे ज्यादा होगी, ठीक है। जैसे जैसे ऑर्बिटल बढ़ते जाते हैं ऊर्जा का मान घटता जाता है। तो सबसे पहला क्या है आंसर हो जाएगा आपका एस। एस में सबसे ज्यादा एनर्जी होगी क्योंकि इसमें केवल दो ही ऑर्बिटल हैं। आगे बढ़ोगे एस पी टू, एक एस का है इसमें दो पी के हैं, ठीक है, एनर्जी इसकी कम हो जाएगी इसकी अपेक्षा। और आगे बढ़ोगे एस पी थ्री, यहाँ पे आपको पी के तीन मिलेंगे, एक एस का मिलेगा, ठीक है, तो इसकी एनर्जी इससे कम हो जाएगी। ये आपका हो गया एनर्जी ऑर्डर, ठीक है। कह रहा है एन एच फोर प्लस में किस प्रकार का बंध पाया जाता है? तो ये एन एच फोर हमारा प्लस का है, एन एच फोर ये प्लस, तो इसमें किस प्रकार का बंध पाया जाता है? इसमें संयोजक बंध पाया जाता है, ठीक है, कोवेलेंट बॉन्ड एंड कोऑर्डिनेट, इसमें दोनों तरह के बॉन्ड आपके जो है पाए जाते हैं, सहसंयोजक और उपसहसंयोजक, ठीक है, सहसंयोजक और उपसहसंयोजक दोनों तरह के बॉन्ड आपको एन एच फोर प्लस में देखने को मिल जाएंगे। अगला है सी एच फोर में संकरण तथा बंध कोण क्या होता है? सी एच फोर की अगर हम बात करें तो इसमें संकरण क्या हो जाएगा आपका, कितने इलेक्ट्रॉन पेयर हो गए आपके चार, चार बराबर एस पी थ्री आ जाएगा। तो यहाँ से आपकी हाइब्रिडाइजेशन कितनी आएगी, एस पी थ्री। क्या आ जाएगी आपकी हाइब्रिडाइजेशन, एस पी थ्री संकरण होता है सी एच फोर में। और बॉन्ड एंगल कितना होता है, एक सौ आठ डिग्री अट्ठाईस मिनट, ठीक है, एक सौ एक सौ आठ डिग्री अट्ठाईस वन एक सौ आठ डिग्री और ये आपका अट्ठाईस मिनट हो जाएगा, ठीक है, सी एच फोर में। नेक्स्ट हमारा कह रहा है हाइपर कंजुगेशन में किस बंध का स्थानांतरण होता है, तो भाई हाइपर कंजुगेशन में देखो पाई बॉन्ड का स्थानांतरण होता है, ठीक है, पाई बॉन्ड अगर होंगे तभी वहां पर आपका क्या हो जाएगा, हाइपर कंजुगेशन हो गया, यानी कि इलेक्ट्रॉनों की शिफ्टिंग को दिखाता है हाइपर कंजुगेशन, ठीक है, तो ये हो जाएगा पाई बॉन्ड, ठीक, क्या दर्शाता है, पाई बॉन्ड ही हाइपर कंजुगेशन को दिखाता है। मुक्त मूलक, मुक्त मूलक की प्रकृति बताइए, यानी कि मुक्त मूलक इलेक्ट्रॉनों को खोने के बाद इनको हम लोन पेयर को ही क्या कहते हैं, मुक्त मूलक कहते हैं। ये सिंगल भी हो सकता है, सॉरी सिंगल को ही हम क्या कहते हैं, मुक्त मूलक कहते हैं, ठीक है, फ्री रेडिकल जिसे कहते हैं। तो इनकी कैसी होती है, अनुचुंबकीय, कैसे होते हैं ये, पैरामैग्नेटिक, ठीक है, पैरा मुक्त मूलक अनुचुंबकीय। नेक्स्ट कह रहा है कार्बोनायन की संख्या बताइए, तो कार्बोनायन की संख्या कितनी होती है, वन। कार्बोनायन की संख्या कितनी होती है, वन, यानी कि कार्बन पे कोई एक एनायन आ गया तो उसकी हम बात करेंगे, उसको हम क्या कह देंगे, कार्बोनायन, ठीक है, तो इसकी संख्या कितनी होगी, वन होगी। अगला है बेंजीन में कितनी अनुनादी संरचनाएं हैं बताइए, तो भाई बेंजीन में देखो छह अनुनादी संरचनाएं आपकी बनती हैं, कितनी बनती हैं, छह अनुनादी संरचनाएं। देखो ये स्ट्रक्चर जो आपका बनाया हुआ है यहाँ, ये देखो ये ये इनमें इलेक्ट्रॉनों का ट्रांसफर होता है, ठीक है, इस तरह से आपकी कितनी संयोजकताएं आपको देख, कितनी संरचनाएं मिलेंगी आपको देखने को, छह संरचनाएं मिलेंगी, ठीक है, प्रत्येक बार इलेक्ट्रॉन शिफ्ट होते रहते हैं एक दूसरी जगह, तो हमारे कितनी बन जाएंगी, छह संरचनाएं यहाँ से आपको मिल जाएंगी अनुनादी संरचनाएं। अनुनादी संरचना मतलब कोई भी आपका एक मॉलिक्यूल हो गया जो उसके सभी गुण किसी एक संरचना द्वारा आपको प्रदर्शित नहीं होते, उस तो उन सभी गुणों को जानने के लिए उस मॉलिक्यूल की जो अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट शेप बनती है, संरचनाएं आकृतियां बनती है, उन्हीं को हम कहते हैं रिजोनेंस, यानी कि अनुनाद। ये होता है बेंजीन का, ठीक है। तो अगर हम बात करें ये आ, मतलब फिक्स नहीं रहता कि बेंजीन का ये डबल बॉन्ड यहीं पे होगा या यहाँ पर होगा या यहाँ पर होगा या कहाँ पर होगा, इसलिए इसको क्या करते हैं, बीच में एक रिंग द्वारा दर्शा देते हैं। तो यही पोजीशन पता लगाने के लिए क्या आता है, इसका लास्ट में एक हाइब्रिड स्ट्रक्चर बनता है जो बताता है कि ये जो डबल बॉन्ड है ये कहीं पर भी मतलब कहीं पर भी हो सकता है, ठीक है। ये होती है इसकी अनुनादी संरचना है। नेक्स्ट हमारा यूनिट आ गया फिफ्थ, ठीक है, फिफ्थ यूनिट <clears throat> कह रहा है एसिटिक अम्ल है, तो सबने पढ़ा होगा C H three C double H को हम क्या कहते हैं, C H three C double H हमारा क्या कहलाता है, एसिटिक एसिड कहलाता है, जो आपका ये सेकंड वाला ऑप्शन हो जाएगा। दूसरा कह रहा है फॉर्मिक अम्ल का सूत्र है H C double O H, क्या होता है, H C double O H हमारा क्या कहता है, फॉर्मिक अम्ल कहलाता है, तो इसका आंसर आपका कहला कौन सा हो जाएगा, पहला हो जाएगा, ठीक है। दूसरा कह रहा है ओलिफिन, यौगिक कौन से होते हैं? तो ओलिफिन वे यौगिक होते हैं जिनमें कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड पाया जाता है। या हम कह सकते हैं कि एल्कीन को ही हम ओलिफिन कहते हैं, एल्कीन को ही क्या कहते हैं, ओलिफिन। तो वे यौगिक जिनमें कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होता है, या हम कह सकते हैं कि एल्कीन ही हमारे ओलिफिन कहलाते हैं। नेक्स्ट हमारा हो जाएगा, कह रहा है एल्कोहल का निर्जलीकरण का क्रम क्या होगा, यानी कि कोई भी एल्कोहल है, एल्कोहल की अगर हम बात करें, मान लो ये क्या हमारा C H three O H, ठीक है, और अगला क्या हो जाएगा हमारा C two H five O H. तो इनका जो एल्कोहल का निर्जलीकरण होता है यानी कि वाटर मॉलिक्यूल का निकलना होता है, वो क्या होता है, वो होगा आपका three degree two degree one degree. क्या होगा, three degree two degree one degree. तो ये तीस नहीं लिखा, ये थ्री डिग्री लिखा हुआ है, ठीक है, इस तरह से थ्री डिग्री, उसके बाद two degree and then one degree, ठीक। थ्री डिग्री वो होता है यानी कि O H group, O H group जिस कार्बन से जुड़ा होगा वो कार्बन अन्य तीन कार्बन से जुड़ा होगा, उसको हम कहते हैं थ्री डिग्री। मान लो ये हमारा कार्बन है, इससे लगा हुआ ओ एच ग्रुप, अब यही कार्बन अन्य तीन कार्बन से अगर जुड़ा हुआ है तो ये हमारा क्या कहलाएगा, थ्री डिग्री कहलाएगा। मान लो अगर दूसरा हमने क्या ले लिया, दूसरा हमारा ये है और इस पे आपका ये ओ एच लगा हुआ है, तो आपका यहाँ पर मान यहाँ पर हमने अगर लिख दिया, अगर यहाँ पर हाइड्रोजन लिख दिया, यहाँ पर कार्बन, यहाँ पर कार्बन, तो ये कितने से जुड़ा, दो सौ, तो ये क्या कहलाएगा, टू डिग्री। नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा, यहाँ पर एक हाइड्रोजन आ जाएगा, तो एक से जुड़ जाएगा तो एक डिग्री कहलाएगा, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि हमारा जो हाइलो क्या होते हैं, एल्कोहल होते हैं, ठीक है, इनका ऑर्डर क्या होता है हाइड्रो निर्जलीकरण का, थ्री डिग्री, टू डिग्री और वन डिग्री। नेक्स्ट कह रहा है कौन से यौगिक विलोपन अभिक्रियाएं प्रदर्शित करते हैं। तो विलोपन अभिक्रियाएं, विलोपन अभिक्रियाएं होती हैं मतलब जिसमें जैसे कोई अगर हम बात करें C H three C L ले लो या कोई भी ले लो जिसमें एक हैलोजन हो, यानी कि ये हैलोजन इससे बाहर चला जाएगा, इस पर कैसा आ जाएगा, कोई भी चार्ज आ जाएगा पॉजिटिवली जब ये इलेक्ट्रॉन लेके जाएगा। तो विलोपन वही होता है कि किसी मॉलिक्यूल का बाहर से हट जाना या गायब हो जाना, ठीक है। तो एल्किल हैलाइड हमारे इस तरह की अभिक्रियाओं को शो करते हैं, ठीक है, विलोपन अभिक्रियाएं। नेक्स्ट कह रहा है पॉलीथीन किसका बहुलक है। तो भाई क्लास ट्वेल्थ में आपने पढ़ा था कि एथिलीन का ही ये क्या कहलाता है, बहुलक कहलाता है। तो ये पॉलीथीन किसका बहुलक हो जाएगा आपका, एथिलीन का, यानी कि एथिलीन के बहुत सारे मॉलिक्यूल्स आपस में कनेक्ट रहते हैं, चेन बना लेते हैं, तो वही क्या कहलाता है हमारा, पॉलीथीन कहलाता है, ठीक है, एथिलीन। बायर अभिकर्मक क्या है, तो बायर अभिकर्मक की अगर हम बात करें तो ये one percent basic K M N O four, यानी कि जो के एम एन ओ फोर होगा हमारा, के एम एन ओ फोर होगा, इसमें इसका बेसिक मीडियम कैसा होगा, वन परसेंट, ठीक है, बेस कितना होगा, लगभग वन परसेंट होगा, ठीक है। <clears throat> कह रहा है बेस्ट्रॉन का सूत्र होता है, तो बेस्ट्रॉन का सूत्र हमारा क्या होता है, C H C L two C H C L two, क्या होगा, C H C L two और C H C L two, ठीक है, ये आपका हो जाएगा बेस्ट्रॉन, ठीक है, इसको याद रखना है।
नेक्स्ट कह रहा है प्रकृति में प्रकृति में गैस किसे कहते हैं? तो भाई सी प्राकृतिक गैस, सॉरी प्राकृतिक गैस किसे कहते हैं? तो आप सभी जानते हो कि मीथेन को प्राकृतिक गैस या मार्स गैस के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये दलदले स्थानों पर मिलती है। कहाँ मिलती है? दलदले स्थानों पर, जैसे जानवर जहाँ बनते हैं, घोड़े भैंस, तो उन स्थानों पर ये ज़्यादा पाई जाती है। नेक्स्ट हमारा कह रहा है एसिटिलीन में कितने बंध पाए जाते हैं? तो एसिटिलीन में भी तीन बंध पाए जाते हैं। कितने बॉन्ड पाए जाते हैं? कार्बन कार्बन के बीच में आपको तीन बंध देखने को मिलेंगे, यही क्या कहलाता है हमारा एसिटिलीन। नेक्स्ट यूनिट हमारी है सिक्स, ठीक है। तो अगर आप इसका पीडीएफ फॉर्म चाहिए तो आप इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, ठीक है, यहाँ से आप पीडीएफ फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कह रहा है प्रकाशिक समावयवता प्रदर्शित करता है, यानी कि प्रकाशिक समावयवता की अगर हम बात करें, मैं यहाँ पर ए लिख दूं और इसके बीच में लगा दूं शीशा, तो सेम ऐसा ही ए हमें उधर भी दिखाई दे जाएगा। ये हमारा हाथ रखा, ये हमारा हाथ रखा, तो ऐसा ही हाथ हमारा ये दिखाई दे रहा है, प्रकाशिक समावयवता बना रहा, तो ये हमारा क्या कहलाएगा? प्रकाशिक समावयवता, मतलब सेम बन जाए उधर ही। तो इनमें ऐसा कौन सा जो दिखाएगा, तो क्या दिखाएगा हमारा ब्यूटेनॉल, क्या दिखाएगा? Butanol to. देखो किस तरह से दिखाता है ब्यूटेनॉल टू हमारी प्रकाशिक समावयवता को। यहाँ पे देखो सी एच सी एच और ये आ गया हमारा ओ एच सी एच और ये आपका सी एच, तो हो गया ब्यूटेनॉल टू, एक दो तीन चार, ब्यूटेनॉल टू। अगर हम बात करें तो ये सेकंड कार्बन पे लगा होगा आपका ब्यूटेनॉल टू, सेकंड कार्बन पे आपका जो है ब्यूटेनॉल टू यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये अगर हम इसके बीच में मिरर रख देंगे, क्या रख देंगे, यहाँ मिरर रख देंगे तो बिल्कुल सेम इसी की तरह आपको स्ट्रक्चर इधर मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर रख दोगे ओ एच, यहाँ रख दो या यहाँ रख दो, अगर यहाँ रखोगे तो जो आकृति हमारी शीशे में दिखाई देगी वो भी इधर से एक दो, जब इधर गिनोगे तो दूसरे नंबर पे ही आपको ओ एच ग्रुप लगा हुआ दिखाई देगा, ठीक है। ये होता है प्रकाशिक समावयवता। नेक्स्ट अगर हम बात करें, दूसरा हमारा कह रहा है कौन सा यौगिक मेटामर्जम दर्शाता है, तो मेटामर्जम वो यौगिक दर्शाते हैं जिनमें कोई भी एक हमारा ऑक्सीजन या सल्फर, कोई भी एक ऑक्सीजन या सल्फर सल्फर एटम जो आ, आ, मतलब एल्किल ग्रुप से घिरा रहता है, जिसके दोनों तरफ एल्किल ग्रुप लगा रहता है, ठीक है, चाहे वो डिफरेंट हो। तो इसका आपका ये हो जाएगा सी टू एच फाइव, क्या हो जाएगा C two H five S C two H five, यहाँ पर भी आपका सी टू होगा, ठीक है। तो ये क्या दर्शाएगा आपका मेटामर्जम, क्या दर्शाएगा metamerism, C two H five S C two H five. Next हमारा कह रहा है C two H five I plus two N A C two H five eleven, C two H five eleven I, तो इसमें बन रहा है आपका सी टू एच फाइव बन रहा है, single bond C two H eleven बन रहा है, सी टू नहीं होगा यहाँ पे, क्या होगा सी फाइव होगा, ठीक है, C five H eleven plus two N A। ये किसका उदाहरण है? तो अगर हम इसकी बात करें तो ये आपका वुड्स रिएक्शन का उदाहरण है। किसका? वुड्स रिएक्शन में आपका क्या बनता है, इस तरह का एल्केन बन जाए, क्या बनता है, एल्केन बन जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट हमारा वुड्स रिएक्शन में एक और भी आता है कि मतलब वुड्स रिएक्शन में वुड्स रिएक्शन द्वारा किसको प्रिपेयर नहीं किया जाता, तो मेथेन को वुड्स रिएक्शन द्वारा प्रिपेयर नहीं किया जाता है, क्योंकि प्रिपेयर में वुड्स रिएक्शन द्वारा हम दो या दो से अधिक कार्बन वाले यौगिक को प्राप्त करते हैं। मेथेन होता है एक कार्बन वाला, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है वुड्स अपक्रिया द्वारा कौन नहीं बनता, लो आ गया, तो भाई वुड्स अपक्रिया द्वारा हम एक कार्बन वाले यौगिक को नहीं बना सकते हैं, तो एक कार्बन किसमें होता है, मेथेन में। आपका आंसर सी हो जाएगा यहाँ से। कह रहा है कौन सा कार्बोनियम आयन अधिक स्थायी होगा। अब यहाँ पे बताना है कि ऐसा कौन सा कार्बोनियम आयन है जो अधिक स्थायी होगा। तो देखो कार्बोनियम आयन आपका अधिक स्थायी कौन सा होगा, मैथिल सी एच थ्री, क्या होगा, sorry C H three carbonium ion C H three positive, इसको कहते हैं कार्बोनियम आयन। ये, ये आपका कैसा होता है, मोस्ट स्टेबल होता है। प्राइमरी की अगर हम बात करें तो प्राइमरी में क्या होगा, प्राइमरी में यहाँ देखो कॉर्नर पे, प्राइमरी में उसी कार्बन से एक दूसरा कार्बन भी लगा होगा, ठीक है, उसी कार्बन से एक दूसरा कार्बन भी लगा होगा जो इसको इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है, इसलिए ये कैसा होगा, स्ट्रांग नहीं होगा, और सेकेंडरी भी नहीं होगा, टर्सरी भी नहीं होगा। कैसा होगा, केवल मेथिल ग्रुप, मेथिल होगा आपका मोस्ट स्ट्रॉन्ग। कह रहा है कौन सा कायरल अणु है। कायरल अणु वे होता है जिसमें एक कार्बन से जितने भी हमारे एटम कनेक्ट हैं वो कैसे होने चाहिए, डिफरेंट होने चाहिए, ठीक है, वही कह रहा था कायरल। तो अगर हम यहाँ पे बात करें, देखो ये कार्बन से तीन हाइड्रोजन सेम है, इस कार्बन से दो हाइड्रोजन सेम है, दो क्लोरीन, इस पे देखो ये बैलेंस ही पूरी नहीं कर रहा है। इसकी अगर हम बात करें कार्बन हाइड्रोजन क्लोरीन ब्रोमीन, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, कायरल। कैसा हो जाएगा, कायरल। नेक्स्ट कह रहा है कि सी ओ टू का अणु, सी ओ टू का अणु कैसा होगा आपका, लीनियर हो जाएगा। कैसा हो जाएगा, लीनियर हो जाएगा। इसमें दिख रहा है आपको रेखीय, तो पहला आंसर हो जाएगा आपका। कह रहा है कौन सा कार्बोनियम है, ऐसा कौन सा है जो कार्बोनियम है, तो कार्बोनियम अभी हमने पढ़ा था कि सी एच थ्री मेथिल हमारा क्या हो जाता है, कार्बोनियम हो जाता है, ठीक है, सी एच थ्री कार्बोनियम पहला आंसर। नेक्स्ट कह रहा है ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक है, अभी हमने ऊपर पढ़ा था R C R M G X, तो क्या पढ़ा था, R M G X, Grignard अभिकर्मक की बात की थी हमने, ठीक है। नेक्स्ट हमारा कह रहा है दस, chlorine single bond C H double bond C H single bond B R में किस प्रकार की समावयवता है, तो इसमें अगर हम बात करें तो इसमें किस प्रकार की समावयवता हो जाएगी, इसमें आपकी हो जाएगी ज्यामितीय, यानी कि यहाँ पर आपको ज्योमेट्री मिलेगी, सिस और ट्रांस के फॉर्म में बन सकते हैं। क्या बन सकते हैं ये, सिस और ट्रांस, सिस और ट्रांस, यानी कि कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, एक तरफ क्या लगा हुआ आपका बी आर और दूसरी तरफ हाइड्रोजन, ठीक इसी तरह से यहाँ पर सी एल और यहाँ पर हाइड्रोजन। अगर ये दोनों हाइड्रोजन सेम हो जाते हैं, दोनों हाइड्रोजन एक ही जगह एक ही तरफ हो जाते हैं, एक ही साइड में, तो हमारा क्या कहलाता है, वो सिस कहलाता है। और अगर ये दोनों से डिफरेंट हो जाते हैं, ठीक है, तो क्या हो जाता हमारा, ट्रांस हो जाता। तो इसको हम कहते हैं, क्या कहते हैं, <clears throat> ज्यामितीय समावयवता। तो ये किस तरह की समावयवता प्रदर्शित करेगा, ज्यामितीय। टार्टरिक अम्ल में प्रकाशिक समावयवियों की संख्या बताइए। तो टार्टरिक अम्ल में प्रकाशिक समावयवियों की संख्या कितनी हो जाती है आपकी, तीन हो जाती है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। टार्टरिक अम्ल में प्रकाशीय समावयवी कितने हो जाएंगे, तीन हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है कह रहा है वायर तनाव सिद्धांत क्या है। तो वायर तनाव सिद्धांत क्या है, ये कह रहा है जो हमारे साइक्लोएल्केन होते हैं, यानी कि साइक्लोएल्केन, चाहे उसमें तीन कार्बन हो, चाहे उसमें चार कार्बन हो, चाहे उसमें पांच हो, चाहे छह हो, की स्थायित्वता को बताता है। मतलब इनमें से कौन सा साइक्लोकार्बन ज्यादा स्टेबल है, यही बताता है कौन, हमारा वेयर तनाव सिद्धांत। तो सबसे ज्यादा तनाव किसमें होगा, जिसमें जितने ज्यादा कम रिंग होंगे, रिंग कम तनाव उतना ही ज्यादा, रिंग कम तनाव उतना ही ज्यादा, रिंग ज्यादा तनाव कम, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अगर आपसे पूछ ले उल्टा करके तो कह रहा है साइक्लोब्यूटेन अथवा साइक्लोपेंटेन में तनाव किसका ज्यादा होगा। तो एक तो है पेंटेन हमारा, क्या है पेंटेन, दूस, और दूसरा क्या हमारा ब्यूटेन। तो सब कम कार्बन किसमें होंगे, ब्यूटेन वाले में आपके कार्बन कम होंगे, तो हम कह सकते हैं कि हमारा जो तनाव होगा वो किसमें कम होगा, साइक्लोब्यूटेन में। किसमें, साइक्लोब्यूटेन वाले में तनाव आपका कम हो जाएगा, कार्बन कम तनाव कम, तनाव ज्यादा, कह रहा कार्बन कम तनाव ज्यादा, हाँ कार्बन ज्यादा होंगे तनाव कम हो जाएगा, अच्छा ध्यान रखना। क्या एथेन का संरूपण अनंत है? हाँ, एथेन मॉलिक्यूल हमारा क्या होता है, सी टू एच सिक्स, इसका संरूपण कैसा है, अनंत, इनफाइनाइट है, ठीक है। इसको कई तरह से आप शो कर सकते हैं, जैसे इसी तरह इसकी गॉच फॉर्म भी बनती है। नेक्स्ट हमारा कह रहा है क्या ब्यूटेनॉल टू प्रकाशिक समावयवता प्रदर्शित करता है? तो हम कह सकते हैं कि हाँ करता है, अभी हमने ऊपर पढ़ा था, ठीक है। ब्यूटेनॉल टू प्रकाशिक समावयवता को शो करता है। नीचे आपको एक चित्र दे रखा है, इसको निरूपित करता है। ये ये जो चित्र आपको दे रखा है ये क्या बताता है, ये क्या बताएगा आपका इस तरह का चित्र। तो ये हमारा जो चित्र होता है वो स्टेगर्ट को बताता है, क्या बताता है, स्टेगर्ट संरूपण को बताता है, ठीक है। स्टेगर्ट संरूपण को ये बताता है। ये क्या हमारा, ये यहाँ पर एक कार्बन लगा है, इसके फिर पीछे जो मॉलिक्यूल गोल गोल रिंग दिखाई दे रही है ये भी दूसरा कार्बन है, सामने वाला एक कार्बन है, इसको एक दे दो, ये हमारा दूसरा कार्बन है, ठीक है। सामने वाले कार्बन पे क्या लगा है, C H three C H three और एच टू, और ऐसे ही पीछे वाले कार्बन पे क्या लगा है, सी एच थ्री और एच टू, ठीक है। ये सी एच थ्री, ये एक हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, तीन, चार, ठीक है। फ्रंट वाले कार्बन के ये लगे हुए ग्रुप हैं, बैक वाले कार्बन के ग्रुप ये लगे हुए हैं। आप देख लो ये किसको दर्शाता है, स्टेगर्ट को दर्शाता है। नेक्स्ट कह रहा है लैक्टिक अम्ल के प्रकाशीय समावयवियों की संख्या कितनी होगी? तो भाई लैक्टिक अम्ल के प्रकाशीय समावयवियों की संख्या को आपको याद रखना कितने होंगे, तीन बनते हैं लैक्टिक अम्ल के प्रकाशीय समावयवी समावयवी। कह रहा है डाई एथिल ईथर का समावयवी है। हम जानते हैं डाई एथिल ईथर का सूत्र हमारा क्या होता है, C two H five O C two H five, ये ये आपको हो जाता है डाई एथिल ईथर। तो यहाँ पर हाइड्रोजन कितने हैं, पाँच और पाँच दस, हाइड्रोजन बराबर कितने हो गए दस, कार्बन हमारे कितने हैं चार, कार्बन बराबर चार, और ऑक्सीजन कितना है, ऑक्सीजन बराबर एक, तो गिन लो इतने बराबर हैं तो वही हो जाएगा। कार्बन देखो दो ये हैं, दो दूनी चार कार्बन ये हो गए और एक ये पांच, गलत, इसमें नहीं हो सकता। इसमें देखो दो कार्बन है लेकिन हमारे पास कितने यहाँ पर चार कार्बन है, ये भी नहीं हो सकता। इसमें देखो दो कार्बन और एक तीन कार्बन, इसमें भी नहीं है। यहाँ देखो तीन कार्बन यानी कि तीन से गुणा करो तो तीन कार्बन ये और एक कार्बन ये, चार कार्बन हो गए जो कि होने चाहिए। नेक्स्ट कह रहा है हाइड्रोजन कितने हो गए, तीन तीन नौ और एक हाइड्रोजन ये दस हो गए, दस होने चाहिए। ऑक्सीजन कितना है एक, तो हमारा कौन सा हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन इसका हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है यूनिट सेवन। यूनिट सेवन में आपको ये, मतलब ये कंप्यूटर से संबंधित क्वेश्चन दे रखे हैं, ठीक है। तो इनके सीधे हम आंसर करेंगे। इसके बारे में आपको केवल आंसर याद रखना है कि कौन से का कौन सा आंसर बताया था या कौन सा आंसर है, ठीक है। तो ये आपका जो आपने ऊपर पढ़ा है ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ से जो कंप्यूटर है इससे दो, हालांकि दो एक क्वेश्चन बनता है, ठीक है, आपके शॉर्ट में भी मिल जाएगा, आपको एक आध लॉन्ग में भी मिल जाएगा। तो कंप्यूटर को भी आपको अच्छे से पढ़ना है, ठीक है, पढ़ा देंगे, कंप्यूटर भी पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दिया करो, अच्छा, और अपने दोस्तों को शेयर कर दिया करो। तो पहला कंप्यूटर का क्वेश्चन है, कह रहा है कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था? सभी जानते हैं चार्ल्स बेबेज ने कंप्यूटर का आविष्कार किया था, चार्ल्स बेबेज ने। मॉनिटर किस प्रकार की डिवाइस है? तो मॉनिटर हमारी किस प्रकार की डिवाइस है, ये सामने जो आप डिस्प्ले देख रहे हो उसी को कहते हैं मॉनिटर। तो ये क्या होता है, आउटपुट, जो हमें रिजल्ट देता है, ठीक है। तो आउटपुट वो डिवाइस होती है जो हमें रिजल्ट देती है। जैसे स्पीकर मान लो, स्पीकर में गाना बजता है तो हम ध्वनि सुनते हैं, वो भी आउटपुट हो जाएगा, ठीक है। प्रिंटर भी हमारा आउटपुट हो जाएगा क्योंकि उसमें हम प्रिंटर निका, प्रिंट निकालते हैं। मॉनिटर भी हमारा आउटपुट हो जाएगा। इनपुट में क्या होता है, कीबोर्ड हमारा इनपुट हो जाता है, माउस हमारा इनपुट हो जाता है, तो ये हमारे क्या हो जाते हैं, इनपुट हो जाते हैं, ठीक है, इनपुट डिवाइस। कह रहा है एक जी बी में कितने के बी होते हैं, तो एक जी बी की अगर हम बात करें तो एक जी बी में आपके एक जी बी में हो जाएंगे वन जीरो हो, इसमें तो बहुत होगा, ये हो जाएंगे आपके one zero four eight five seven six, इतने आपके के बी हो जाते हैं एक जी बी में, ठीक है। और अगर हम एक जी बी की बात करें तो एक जी बी में आपके कितने एम बी होते हैं, one two four M B. एक जी बी में एक हज़ार चौबीस एम बी होते हैं, लेकिन एक जी बी में कितने बिट्स होते हैं, one zero four eight five seven six, इतने आपके के बी हो जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है एक निबिल में कितने बाइट्स होते हैं, कितने बाइट्स होते हैं, तो एक निबल में चार बाइट्स होते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको इस तरह के ध्यान रखना है, मोस्टली यही पूछे जाते हैं केबी बिट्स वाले, ठीक है। और आ, मतलब हार्डवेयर क्या है, सॉफ्टवेयर क्या है, आउटपुट क्या है। कह रहा है वन जी बी में कितने मेगाबाइट होते हैं, तो वन जी बी में वन जीरो टू फोर यानी कि एक हज़ार चौबीस एम बी होते हैं। नेक्स्ट हमारा कह रहा है कंप्यूटर में किस प्रकार का नंबर सिस्टम प्रयुक्त होता है, तो बाइनरी नंबर इसमें प्रयुक्त होता है। कैसा होता है, बाइनरी, जो इस तरह की भाषा में इनपुट किया जाता है, इनपुट लेता है, ठीक है। कह रहा है बाइनरी अंकों का आधार कितना होता है, बाइनरी अंकों का आधार हमारा कितना होता है, दो होता है। तो हम कह सकते हैं कि बाइनरी अंकों का आधार दो। मेमोरी की अगर हम बात करें तो मेमोरी क्या होता है, कंप्यूटर की मेमोरी क्या कहलाती है, रैम, ठीक है। रैम जैसे मोबाइल में देखा होगा आपने चार जी बी रैम, ठीक है, या छः जी बी, तो यही क्या कहलाती है, स्मृति कहलाती है, ठीक है, मेमोरी कहलाती है। अंकगणितीय युक्ति है, तो अंकगणितीय युक्ति को कहते हैं A L U, arithmetic logical unit, ठीक है। नेक्स्ट हमारा हो जाएगा कंप्यूटर है, तो भाई कंप्यूटर हमारा क्या है, मैग्नेटिक डिवाइस है क्या या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, तो देखो जरा क्या है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, मैग्नेटिक, मैग्नेटिक नहीं है, कैसा है हमारा, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, ठीक है, कंप्यूटर। नेक्स्ट कह रहा है स्मृति की इकाई है, तो स्मृति हम बिट में भी नापते हैं, बाइट में भी नापते हैं और किलोबाइट में, तो हम कह सकते हैं क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ these, यानी कि सभी क्या है, मेमोरी की यूनिट है। नेक्स्ट कह रहा है बाइनरी संख्याओं के आधार पर ये अंक होते हैं। भाई बाइनरी संख्याओं के आधार पर कितने होते हैं, भाई बाइनरी संख्या हमारी दो दो प्रकार दो होती है ना, इसको कहते हैं बाइनरी संख्या, तो ये कितने हो जाएंगे, एक दो, तो इसको कौन सा हो जाएगा आपका पहला आंसर हो जाएगा, ठीक है। बाइनरी संख्याओं के आधार पर ये अंक होते हैं दो। कह रहा है माउस, तो माउस क्या है आपका, इनपुट है या आउटपुट, भाई माउस से हम क्लिक करते हैं तो अंदर उसको इंफॉर्मेशन मिलती है, तो ये क्या हो गया इनपुट, यानी कि हम इंफॉर्मेशन उसको देते हैं तो इनपुट हो जाती है, वो हमें देता है तो क्या हो जाती है, आउटपुट हो जाती है। ये तो हमारा लास्ट यूनिट है आपका एट, ठीक है, ये आपका लास्ट यूनिट है जिसमें कुछ कंप्यूटर के लॉगिज्म वगैरह के क्वेश्चन दे रखे हैं, तो इनको आपको केवल याद रखना है, ठीक है, इनको आपको एक्सप्लेन नहीं करना है, हम केवल आपको आंसर बता देंगे, वही आंसर आपको इनमें से याद करना है और बस आपका जो एमसीक्यूज है हमारा आज का वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, एमसीक्यूज। तो ये सारे एमसीक्यूज अगर आप कर लेते हैं तो कोई भी एमसीक्यूज आप छोड़ के नहीं आएंगे। हो सकता है आपका शॉर्ट जो आता है, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आता है, वो भी आप यहाँ से बहुत ज़्यादा से ज़्यादा कर पाएंगे, ठीक है। पहले की अगर हम बात करें तो कह रहा है F x into D x का मान है, तो F x into D x का मान आपका क्या हो जाएगा, एक्स वाला, क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। दूसरा कह रहा है tan x dot d x का अवकलन, अगर टेन एक्स और डी एक्स का आप अवकलन करोगे तो आपका क्या आ जाएगा, तो यहाँ से आपका आ जाएगा सिक्स स्क्वायर एस, क्या डी आंसर आपके यहाँ से सही हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है कंप्यूटर का मस्तिष्क, तो सी पी यू को कंप्यूटर का मस्तिष्क कहते हैं, ठीक है, सी पी यू को computer sorry D answer, C P U को कंप्यूटर का मस्तिष्क कहते हैं, ठीक है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट।
नेक्स्ट हमारा है, कह रहा है निम्न में से सॉफ्टवेयर है, तो सॉफ्टवेयर क्या है, माउस सॉफ्टवेयर है? नहीं। मॉनिटर सॉफ्टवेयर है? नहीं। कीबोर्ड सॉफ्टवेयर है? नहीं। ये हमारे क्या होते हैं, हार्डवेयर होते हैं, जिनको हम छू सकते हैं, ठीक है, टच कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, वो हार्डवेयर होते हैं। तो उपर्युक्त में से आपका क्या हो जाएगा, कोई नहीं, यानी कि कोई भी इनमें सॉफ्टवेयर नहीं है। सॉफ्टवेयर वे होते हैं जो हम मोबाइल में चलाते हैं, जो आइकन हमें दिखाई देते हैं, जिनको हम डाउनलोड कर सकते हैं। <clears throat> निम्न में से हार्डवेयर है, अब देखो हार्डवेयर क्या है, आपका कीबोर्ड भी हार्डवेयर है, मॉनिटर भी हार्डवेयर है, माउस भी हार्डवेयर है, तो क्या हो जाएगा आंसर सब। कह रहा है एक्स not x zero का मान समाकलन होगा, एक्स जीरो का जब आप समाकलन करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, एक्स मिल जाएगा, आंसर डी हो जाएगा इसका सिक्स वाले का। नेक्स्ट कह रहा है टेन एक्स का अवकलन होगा, जब आप टेन एक्स का अवकलन करोगे तो आपको यहाँ पर क्या मिल जाएगा, <clears throat> ten x का अवकलन करने पर आपको सेक स्क्वायर एक्स मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, सेक स्क्वायर एक्स यहाँ से आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है साइन नाइन्टी, साइन नाइन्टी का मान क्या होता है, अभी देख लो, साइन नाइन्टी का मान आपका कितना होता है, वन होता है, ठीक है। हाई स्कूल वाला आ गया, अच्छे से पढ़ा होगा आपने। Log twenty five plus log five का मान है, log twenty five plus log five, इन दोनों को ऐड कर दो तो कितना आ जाएगा आपका, आ जाएगा log one twenty five, कितना आ जाएगा log one twenty five. Next कह रहा है log one thousand का मान है, तो log one thousand का मान कितना हो जाएगा, इसमें तीन बार दस दस, यानी कि log log ten बराबर आपका कितना होता है वन, ठीक है, log ten बराबर वन, और ये log ten कितनी बार लिखा है, तीन बार लिखा है, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, ठीक है। log one thousand का मान तीन, यानी कि दस दस को तीन बार मल्टीप्लाई करा तो कितना आ गया तीन, log ten का मान वन होता है, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट कह रहा है log b a upon b का मान होगा, log a upon b की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, क्या हो जाएगा log a minus log b, क्या हो जाएगा log a minus log b, answer B आपका हो जाएगा। कह रहा है log, यदि log to का मान इतना है point three zero one zero, log three का मान आपका इतना है point four seven seven one, तो log six का मान बताइए। तो यहाँ पर आपको क्या बताना है, log six का मान आपका कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका zero point seven seven eight one, C answer. Next कह रहा है log x का समाकलन होगा, जब आप log x का समाकलन करोगे तो आपको क्या मिलेगा, x bracket में log x minus one, क्या मिलेगा, x bracket में log x minus one, answer C आपका यहाँ से हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है, कह रहा है cos forty five का मान होता है, cos forty five का मान कितना होता है one upon under root two, आपका डी आंसर यहाँ से हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है माउस क्या है, तो माउस अभी हमने पढ़ा था आउटपुट होता है, क्या होता है, आउटपुट होता है, not input, तो क्या हो जाएगा आंसर ए आपका यहाँ से हो जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें सिक्सटीन क्वेश्चन की, कह रहा है टेन एक्स का अगर अवकलन करेंगे तो क्या होगा होगा, ठीक है, टेन एक्स का अवकलन करने पर क्या हो जाएगा, जब आप टेन एक्स का अवकलन करोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर स्क्वायर आ जाएगा सेक स्क्वायर एक्स, क्या आ जाएगा सेक स्क्वायर एक्स, यहाँ पर आपको इसका आंसर मिल जाएगा। कह रहा है ज्यादा नाइन्टी का मान होगा, नाइन्टी का मान ज्यादा कब होगा, जब यह जीरो होगा, ठीक है, जब यह कैसा होगा, जीरो होगा। नेक्स्ट कह रहा है लॉग एक्स का समाकलन, जब आप लॉग एक्स का समाकलन कर दोगे तो आपको क्या मिलेगा, अभी पीछे पढ़ा था आपने x log bracket में x log x minus one, ये x का समाकलन आ जाएगा। अच्छा, नेक्स्ट कह रहा है चार सौ पचास का पूर्णांश क्या है, चार सौ पचास का पूर्णांश क्या है, तो चार सौ पचास का पूर्णांश आपका कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, यानी कि दो इसमें नंबर है, ठीक है, वही कह रहा है पूर्णांश। नेक्स्ट कह रहा है six square equal to thirty को लघुगणक के रूप में प्रकट कीजिए, तो six into six equal to कितने हो जाएंगे आपके दो, तो यहाँ से आपके दो लघुगणक आपको देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट कह रहा है टेन एक्स का अवकलन होगा, भाई टेन एक्स का जब आप अवकलन करा दोगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा सेक स्क्वायर एक्स, क्या आ जाएगा sec square x, C answer इसका हो जाएगा आपका। ट्वेंटी टू का कह रहा है cos x into d x का समाकलन, जब आप कॉस कॉस एक्स और डी एक्स का समाकलन करवा दोगे तो आपको आंसर क्या मिलेगा, साइन एक्स, क्या मिल जाएगा, साइन एक्स मिल जाएगा, आंसर बी आपका यहाँ से हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है ज्यादा नाइन्टी का मान होता है, ज्यादा नाइन्टी का मान कितना होगा भैया बताओ जरा देख के। मैं अगर बात करूं तो यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, ज्यादा नाइन्टी का मान कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है। <clears throat> जिया, सॉरी ज्यादा नहीं जिया लिखा हुआ है, जिया, ठीक। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कह रहा है log e base e a, log ऐसे लिखा है लॉग ये बेस ई और ए का मान बताओ, तो लॉग बेस ई और ए का मान कितना होता है एक, कितना आता है इसका मान एक आता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नेक्स्ट कह रहा है प्रश्न ट्वेंटी फाइव का मान बताओ, ये जो जीरो उसके बाद ये लगा हुआ है आपका, ये इसका मान बताना है, यानी कि ये लगा है जीरो उसके बाद ये, ठीक है, इसका मान आपको बताना है, तो इसका मान आपका कितना हो जाएगा <clears throat> one हो जाएगा, क्या हो जाएगा इसका मान भी आपका वन हो जाएगा। नेक्स्ट लिखा हुआ है सेक एक्स का अवकलन होगा, जब आप सेक एक्स का अवकलन करोगे तो सेक एक्स टेन एक्स आपको यहाँ से मिल जाएगा। तो ये तो था हमारा आज का जो भी एमसीक्यूज था। प्लीज वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दें अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं। और हम यहाँ पर जितने भी आपको जो भी क्वेश्चंस करा रहे हैं वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। कैसे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपके Bsc पार्ट वन के लिए, ठीक है, Bsc पार्ट वन और आपका क्या है सेमेस्टर भी आपका वन है। तो सभी पढ़ते रहिए यहाँ से हमारे साथ, और जितने भी वीडियो हम कराते हैं सभी का अगर आपको पीडीएफ फॉर्म चाहिए तो पीडीएफ फॉर्म का लिंक हमने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देते हैं, जहां से आप सभी वीडियोस के पीडीएफ फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से अपनी पढ़ाई अच्छे से कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है। तो thank you, बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले सीजन में।